अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज Z5 के साथ, बिल्कुल फ्री यहां कोई किसी के बीच नहीं आ रहा है सूरज विटा, घर पर आई हुए मेहमान के साथ ऐसा बर्ताओ करते हैं, वो भी त्योहार के दें कभीर, तुझे कहीं लगी तो नहीं न? हम ठीक हैं काकी, खुद को संबाल सूरज, जरूर यह मा की चाल है इसलिए तो कभीर को बुलाया था, और अब इनोंने पूरे परिवार के सामने प्रूफ कर दिये कि तू वाइलेंट है, बी केफुल सूरज, बी वेरी केफुल अब, I'm sorry, I'm really very sorry कभीर केसर मैं सच में एड़ेट हूँ, इसमें कभीर की कोई गलती नहीं है मैं कुछ जादा ही competitive हो गया था, हारना बरदास्ट नहीं है न मुझे थोड़ा टाइम दे दो, प्लीज कभीर, I'm really sorry, पता नहीं सूरज को क्या हो गया था चाने दो केसर, तुम क्यों सूरज बोल रहे हूँ नहीं, तुम यहां त्योहार मनाने आये थे और यहीं सब कुछ हो गया अब तुम चिंता मत करोगे सर, तुम बस अपना ख्याल रखो कभीर, मैं मानती हूँ कि सूरज कभी कभी बहुत गुस्सा हो जाते है पर उनका इंटेंशिन किसी को भी चोट पहुचाने का नहीं होता है प्लीज तुम उने गलत मत समझना कोई बात नहीं के सर, पतंग बाजी में अक्सर ऐसा होता रहता है एक बाद जिगनी भी हमारे उपए ऐसी नाराज हो गया था हमने उसकी पदन काग देती ना, तुम चिंता मत करो हम सूरज के गुस्सा होने से बिलकुल भी नाराज नहीं है काकी, हम चलते हैं जैंबे मा जैंबे बिटा चले भीया तुम डुको आरती आराम से आजाना, हम सूरज को भी देख लें, अंपीका भो, बहुत गुस्से में गया है वो जो हर के दिनों से ऐसा अकेले छोड़ना ठीक नहीं है मासू, आप रोके, मैं देखती हूने केसर, मैं भी चलती हो कब तक इसकी परचाई बनी रहेगी तू केसर में तेरे संसकार है, वो सूरज को संबाल देगी अगर तो इनकी शादी शुदा जंदगी में सला देना चाहती है तो शौक से दे सला और दखल में बहुत बारी कंतर होता है ये बात मत भूलना वरना ऐसा ना हो कि केसर को भी तेरी बात में बुरी लगने लगे सुरज! इनमाद चोड़! दिमाद खराब होगे तरह! वैसे आज बाल बाल बजगे सुरज जाजगोर ये तो मैंने अपना गुस्ता सही टाइम पर कंट्रूल कर लिया वरना माँ को आज फिर से एक मौका मिल जाता मुझे सब के सामने गलत साबित करनेगा सीफाइब आप डाउनलोड करें और देखें सारे एपिसोड्स बिलकुल फ्री क्टे है